साथियों, तो कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं अच्छे होंगे। तो आज का ये वीडियो g20 के बारे में है, जो कि भारत में ये सम्मेलन हुआ था। तो दोस्तों चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, और अगर वीडियो में आप नए हैं तो वीडियो को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। तो चलिए गाइज वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपका पहला प्रश्न आता है, g20 का इक्कीसवां अस्थायी सदस्य कौन बना? तो इसका सही उत्तर है अफ्रीकी संघ। दूसरा सवाल है, g20 में अब कुल कितने सदस्य हो गए हैं? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, 21 सदस्य हो गए हैं g20 में। g20 के 21 सदस्य के नाम: Bharat, Argentina, Germany, Indonesia, Italy, Canada, चीन, जापान, कोरिया गणराज्य, फ्रांस, मेक्सिको, रूस, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका, तुर्की जिसे तुर्की के नाम से जाना जाता है, ऑस्ट्रेलिया, ब्राज़ील, यूनाइटेड किंगडम और यूएसए, संयुक्त राज्य अमेरिका। आपका तीसरा सवाल, g20 शिखर सम्मेलन के आयोजन स्थल भारत मंडपम के बाहर किसकी प्रतिमा स्थापित की गई है? तो सी नंबर है नटराज का प्रतिमा स्थापित की गई है भारत मंडपम के बाहर में। भारत मंडपम के बाहर जो नटराज है उसके बारे में कुछ जानते हैं। यह दुनिया में नटराज सबसे ऊंची प्रतिमा है। जो ये प्रतिमा है नटराज, सबसे ऊंची प्रतिमा है। ऊंचाई 27 फीट है, चौड़ाई 21 फीट है, वजन 18 टन है। यह अष्ट धातु से बनी हुई है, मतलब 8 धातु से बनी हुई है। सोना, चांदी, रांगा, तांबा, पीतल, जस्ता, लोहा और कांसा। इसे तमिलनाडु के स्वामी मलाई स्वामी मलाई के प्रसिद्ध मूर्तिकार राधा कृष्णन स्थापित और उनके टीम ने 6 महीनों में तैयार किया है। तो दोस्तों आप लोग को वीडियो कैसा लग रहा है? अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो वीडियो को सब्सक्राइब कीजिएगा। और आपका चौथा प्रश्न है, G20 summit 2023 में किन सदस्य देशों के राष्ट्राध्यक्ष नहीं पहुंचे थे? मतलब कौन सा सदस्य का जो राष्ट्र अध्यक्ष है वो लोग नहीं पहुंचे थे g20 सम्मेलन में? तो उसका सही उत्तर है बी में चीन, रूस और स्पेन के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं वे 2023 में जो सम्मेलन हुआ था उसमें नहीं पहुंचे थे।
अब आता है पांचवा प्रश्न, g20 की स्थापना किस वर्ष की गई थी? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए, उन्नीस सौ निन्यानवे में इसका स्थापना किया गया था। आपका छठा प्रश्न आता है कि g20 का पहला शिखर सम्मेलन कब और कहाँ आयोजित हुआ था? जो पहला हुआ था वह 2008 में अमेरिका में हुआ था, वाशिंगटन डीसी में। 2023 में g20 शिखर सम्मेलन का कौन सा संस्करण है? इसका सही उत्तर होगा अठारहवां संस्करण, ऑप्शन नंबर डी में इसका सही उत्तर है। आठवां प्रश्न, भारत के पास g20 की अध्यक्षता कब से कब तक है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, 1 दिसंबर 2022 से 30 नवंबर 2023 तक है इसका अध्यक्षता। नाइन प्रश्न, g20 शिखर सम्मेलन दो हज़ार तेईस, 2023 में कहाँ आयोजित किया गया? तो ये नई दिल्ली में, जो कि भारत देश में आयोजित हुआ। कुछ इसके बारे में जानते हैं। इसका आयोजन हुआ था भारत मंडपम, प्रगति मैदान, नई दिल्ली, भारत में हुआ था। भारत मंडपम प्रगति मैदान में स्थित एक अत्याधुनिक कन्वेंशन सेंटर है। भारत मंडपम भारत का सबसे बड़ा इंडोर हॉल है। यह अक्टूबर 2016 से जुलाई 2023 तक बनाकर तैयार हुआ। पीएम नरेंद्र मोदी ने 26 जुलाई 2023 को इसका उद्घाटन किया था। ये जो चित्र देख रहे हैं आप, यही है इसके बाहर का आकृति। इसे वैश्विक व्यापार सम्मेलन या किसी अन्य प्रकार के बड़े सम्मेलन में इसको यहाँ पे आयोजित होता है, बड़े-बड़े। अब आता है दसवां प्रश्न, g20 शिखर सम्मेलन 2023 भारत में कब आयोजित हुआ? भारत में कब आयोजित हुआ? तो कुछ दिन पहले ही हुआ, 9 से 10 सितंबर 2023 में। अब आता है ग्यारहवां प्रश्न, g20 शिखर सम्मेलन 2023 की अध्यक्षता किसने की? मतलब 2023 में जो सम्मेलन हुआ उसका अध्यक्षता किसने की? तो इसका सही उत्तर होगा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। इसी के देख अगुवाई में g20 शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ था।
बारहवां प्रश्न, बारहवां प्रश्न है, g20 2023 में भारत के शेरपा कौन बने? तो इसका सही उत्तर है अमिताभ कांत। आपका तेरहवां प्रश्न है, भारत में आयोजित g20 शिखर सम्मेलन 2023 की थीम क्या है? जो थीम है वो क्या है? तो इसका सही उत्तर है वासुदेव कुटुंबकम। ये, ये नंबर इसका सही उत्तर है। जो थीम बना ये वासुदेव कुटुंबकम, ये जो देख रहे हैं आप लोग यहाँ पे, इसका मतलब होता है कि एक पृथ्वी, एक परिवार, एक भविष्य। One earth one family one future. अब आता है चौदह प्रश्न, g20 शिखर सम्मेलन 2023 में कितने अतिथि देशों को बुलाया गया था? कितने अतिथि देशों को बुलाया गया था? तो इसका सही उत्तर है 9 गो अतिथि देशों को बुलाया गया था। अतिथि देशों के नाम जो कि Mauritius, Egypt, Bangladesh, Netherland, Nigeria, Oman, Singapore, Spain, संयुक्त अरब अमीरात, ये है जो कि नौ गो जिसको अतिथि के रूप में बुलाया गया था 2023 शिखर सम्मेलन में। Question number 15, G20 2023 के ट्राइका में कौन-कौन से देश शामिल हुए हैं? ट्राइका में इसका सही उत्तर है इंडोनेशिया, भारत और ब्राजील, ऑप्शन नंबर बी। आपके पास सोलहवां प्रश्न है, g20 के लोगों में किस पुष्प की आकृति दर्शाई गई है? तो इसका सही उत्तर है कमल पुष्प की आकृति दर्शाई गई है। g20 लोगों भारत के राष्ट्रीय ध्वज के जीवंत रंगों केसरिया, सफ़ेद और हरे एवं नीले रंग से प्रेरित है। इसमें भारत के राष्ट्रीय पुष्प कमल को पृथ्वी ग्रह के साथ प्रस्तुत किया गया है, जो चुनौतियों के बीच विकास को दर्शाता है। पृथ्वी जीवन के प्रति भारत के पर्यावरण अनुकूल दृष्टिकोण को दर्शाती है, जिसका प्राकृतिक के साथ पूर्ण सामंजस्य है। g20 लोगों के नीचे देवनागरी लिपि में भारत लिखा है, देवनागरी में भारत लिखा गया है। सत्रहवां प्रश्न है, g20 के लोगों में कमल के फूल की पंखुड़ियाँ क्या दर्शाती है? कमल के फूल की पंखुड़ियाँ क्या दर्शाती है? ऑप्शन नंबर ए होगा इसका सही जवाब, महाद्वीप को दर्शाती है।
अठारहवां प्रश्न, वर्ष 2024 में g20 शिखर सम्मेलन 19वें संस्करण की अध्यक्षता कौन सा देश करेगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर ए ब्राजील, जो कि 2024 में इसका अध्यक्षता करेगा। आपका क्वेश्चन नंबर 19 है, g20 शिखर सम्मेलन 2019 कहाँ आयोजित हुआ था? तो इसका सही उत्तर है बाली, इंडोनेशिया में 2022 में आयोजित हुआ था। सत्रहवां g20 शिखर सम्मेलन 2022 में बाली, इंडोनेशिया में हुआ था, 30 और 31 अक्टूबर को। अठारहवां g20 शिखर सम्मेलन 2023 में नई दिल्ली में भारत में हुआ था, 9 और 10 सितंबर को। और g20 शिखर सम्मेलन उन्नीसवां 2024 में होगा ब्राजील में, ब्राजील में 2024 में होगा। आपका बीसवां प्रश्न, g20 विदेश मंत्रियों की बैठक 2023 में कहाँ आयोजित हुई है? तो इसका सही उत्तर है option number A New Delhi में बैठक हुआ था g20 2023 में। आपका इक्कीसवां प्रश्न, g20 वित्त मंत्रियों की बैठक की मेजबानी किस शहर ने की है? मंत्रियों की बैठक की मेजबानी किस शहर ने की है? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर बी बेंगलुरु में। g20 2023 की प्रमुख बैठक, g20 की प्रथम शेरपा बैठक राजस्थान के उदयपुर में हुआ था। g20 विदेश मंत्रियों की बैठक नई दिल्ली में हुआ था। g20 की पहली वित्त और केंद्रीय बैंक प्रतिनिधियों की बैठक बेंगलुरु में हुआ था। g20 के विकास मंत्रियों की बैठक वाराणसी में हुआ था। g20 के पर्यटन मंत्रियों की बैठक गोवा में हुआ था। g20 के शिक्षा मंत्रियों की बैठक पुणे में हुआ था। g20 के अनुसंधान मंत्रियों की बैठक मुंबई में हुआ था। g20 के श्रम एवं रोजगार मंत्रियों की बैठक इंदौर में हुआ था। g20 की प्रथम सांस्कृतिक कार्य समूह की बैठक खजुराहो मध्य प्रदेश में हुआ था, खजुराहो के मध्य प्रदेश में हुआ था। g20 के ऊर्जा मंत्रियों की बैठक गोवा में हुआ था। तो दोस्तों, वीडियो आप लोग को कैसा लगा बताइएगा कमेंट सेक्शन में, और अगर वीडियो में नए हैं तो वीडियो को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा और अपने मित्रों को शेयर कीजिएगा। तो चलिए एक नए वीडियो में आते हैं, तब तक के लिए जय हिंद।